Hey everyone, welcome back to my channel. My name is Soni and welcome to Soni makeover. तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो हमारी होने वाली है Eyebrow threading से रिलेटेड। और देख सकते हैं इनकी थ्रेडिंग जो है एक में ज़्यादा हेयर ग्रोथ हुई है और एक में कम हुई है। एक में थिन हेयर ग्रोथ है और एक में काफ़ी ज़्यादा जो है हैवी हेयर ग्रोथ है। तो देखिए हमने आपको बिफोर और आफ्टर का लुक दिखा दिया है। और गाइस, आज की वीडियो थोड़ी सी स्पेशल होने वाली है। आपको मैं कुछ टिप्स देने वाली हूँ। अगर आप बिगिनर्स हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इससे आपका 50% कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। सबसे पहले हमने पाउडर लगा लिया है ताकि मॉइस्चर फ्री हो जाए स्किन। उसके बाद देखिए जब हम ऊपर से स्टार्ट करते हैं तो आपको क्या करना है, धागे को ऐसे पीछे की तरफ खींचते हुए ले जाना है और थोड़ा सा आगे की तरफ लेके आना है, यानी कि हेयर को लॉक करना है। जब आप इसे लॉक कर लेते हैं तो धागे को स्किन में प्रेस करना है। प्रेस करने के बाद मुंह का धागा खींचना है। उसके बाद जब आप मुंह का धागा खींचते हैं तो दोनों हाथों को भी धीरे धीरे माथे की साइड लेके जाना है, क्लाइंट के फोरहेड की साइड लेके जाना है। देखिए आप ध्यान देंगे तो मैं फोरहेड की साइड लेके जा रही थी। इससे क्या होता है कि हमारे जो हेयर हैं आईब्रो के वो नहीं उड़ते हैं, ऊपर के माथे के हेयर निकल जाएंगे लेकिन आपके आईब्रो के हेयर जो है सेफ रहेंगे। तो वही टेक्निक आपको नीचे भी फॉलो करनी है, यानी कि जब आप ऐसे धागे को फंसाते हैं हेयर में तो मुंह का धागा खींचते टाइम अब यहाँ पे डायरेक्शन चेंज करना है हाथों का, यानी कि क्लाइंट के पलकों की साइड में ऐसे नीचे की तरफ ले आना है। और ध्यान रहे जब आप एक लाइन निकाल लेते हैं जो है हेयर्स की, तो आपको बाकी के हेयर्स को ऊपर भी करना है ऐसे धागे की मदद से। अगर आप ऐसे ही नीचे हेयर में धागा चलाते हैं तो ये जो हेयर नीचे लटके हुए हैं पलकों पे वो भी हेयर जो है धागे में फंस रहे हैं। देखिए आपको दिख रहा होगा कि ये धागे में फंस जा रहे हैं, तो आपको जो है टाइम टू टाइम ऊपर करना है, ठीक है, हेयर्स को। इससे क्या होगा, आपकी आईब्रो सेफ रहेगी, नहीं तो आईब्रो के हेयर जो है उड़ जाएंगे बीच से और उसकी वजह से हमारे आईब्रो के बीच में गैप दिखाई देगा। उसके बाद देखिए लाइट लाइट जो हेयर है पलकों पे उसे हमें लाइट हैंड से जो है रिमूव कर लेना है। अब देखिए यहाँ पे हम थोड़ा सा फिनिशिंग देंगे। यहाँ पे कुछ हेयर्स जो थे हमारे आईब्रो के ऊपर थे और नीचे भी थे, तो उसे हमने क्लीन कर लिया है। तो अब देखिए हमने स्टिच जो किया था उसे छोड़ दिया है। छोड़ने के बाद चेक करना है। उसके बाद जो अनइवन सा लगे उसे हम रिमूव कर ले रहे हैं, क्योंकि जब हम स्टिच किए होते हैं तो आईब्रो की शेप थोड़ी सी अलग दिखाई देती है, हेयर्स भी जो ऊपर नीचे होते हैं वो नहीं दिखाई देते। तो आपको ऐसे फ्री छोड़ना है आईब्रो को नेचुरली। उसके बाद जो कमी लगती है उसे आप ठीक कर लें। तो देखिए एक आईब्रो हमारी बन चुकी है। अब देखिए दोनों आईब्रो में कितना ज़्यादा डिफरेंस दिखाई दे रहा है। ये हैवी ग्रोथ थी जो हमने अभी थ्रेडिंग बनाई है, और बाजू वाली जो हेयर ग्रोथ Threading है वो थोड़ी सी लाइट है। तो देखिए आप लोग को ये टेक्निक समझ में आया कि नहीं आया, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो अब चलिए अब दूसरे Threading को स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ भी हमने सेम वैसे ही टिप को फॉलो किया है। आपको सिंपली क्या करना है, मुंह का धागा खींचते टाइम दोनों हाथों को फॉरवर्ड की तरफ लेके आना है, धीरे धीरे लेके आना है, अचानक से नहीं लाना, नहीं तो आपने जो ग्रिप बिठाई होती है जिस लाइन में वो हट जाती है। अब देखिए इनके आईब्रो के आगे हेयर्स बिल्कुल भी नहीं थे, तो हमने क्या किया, आगे जो है आधा इंच छोड़ के हमने साइड से हेयर को निकालना स्टार्ट किया है। और जब साइड से हमारी जो है गाइडलाइन बन जाती है या फिर हमारी Threading बन जाती है तो हम हल्का सा आगे की तरफ मर्ज कर देते हैं और आगे के हेयर मैंने ज़्यादा नहीं निकाले हैं। और यहाँ पे हमें सिर्फ क्लीन करना है, ज़्यादा कुछ नहीं करना है। मेन हमारा जो आईब्रो होता है वो नीचे से ही होता है। अब देखिए हमने पॉइंट वाले एरिया पे 80% स्ट्रेच किया है, 20% पलकों को स्ट्रेच करवाया है। उसके बाद आपको गाइडलाइन बनानी है। तो हमने गाइडलाइन कैसे बनानी है आपको हर एक वीडियो मैंने बताया है कि एक लाइन में एक ही जगह पे सेम डायरेक्शन में दो से तीन बार थ्रेड को चलाना है, ये ऑटोमेटिक आपकी गाइडलाइन बन जाएगी। अब देखिए मैं नीचे जो है Threading के धागे को नीचे की तरफ पलकों की तरफ खींचते हुए लेके आ रही हूँ। अब देखिए यहाँ पे भी इनकी हेयर ग्रोथ बहुत कम थी, तो हमने क्या किया, आईब्रो के बीच से Threading बनाना स्टार्ट किया है, ना कि शुरुआत से, क्योंकि जब हम शुरुआत से बनाना स्टार्ट करेंगे तो हमें गाइडलाइन के लिए हेयर चाहिए और हम हेयर निकाल के गाइडलाइन क्रिएट करेंगे तो हमारी आईब्रो पतली हो जाएगी। जिस वजह से हमने क्या किया है, आईब्रो के बीच से स्टार्ट करके गाइडलाइन बना के पूरा shape दे दिया है। उसके बाद हमने हल्का सा ला के आगे की साइड में shape को मर्ज कर दिया है लाइन को, और हम आगे की तरफ कुछ नहीं करेंगे। मर्ज करना मतलब कि आपको बस उसी गाइडलाइन को फॉलो करते हुए आगे के यानी कि इनर कॉर्नर, आईज़ के इनर कॉर्नर तक जो है Threading को चलानी है, Threading के धागे को। इससे आपके एक्सेस हेयर जो रोए होते हैं वो रिमूव हो जाते हैं और क्लीन हो जाती है वहाँ की स्किन, तो ऑटोमेटिक आपकी जो shape होगी वो विजिबल होने लगेगी। तो आप इस तरीके से Threading बनाएंगे तो आपके पास कितनी भी पतली हेयर ग्रोथ वाली आईब्रो आ जाए, आप उसे बराबर बैलेंस में कर सकते हैं और मोटी से मोटी आईब्रो बना सकते हैं। अब देखिए मैं बार-बार आगे की तरफ जाके मैं चेक कर रही हूँ इनके आईब्रो को, यानी कि हमें आईब्रो को सामने से देखना है खड़े होके कि कोई आईब्रो मोटी पतली तो नहीं लग रही है, और जो लगे उसे हमें तुरंत ठीक करना है।
अब देखिए यहाँ पे हम थोड़ी सी फिनिशिंग लेयर देंगे। जैसा कि मैं आपको हर एक वीडियो में बताती हूँ, ऊपर तुरंत तुरंत फिनिशिंग नहीं देना है, पहले पूरी आईब्रो को बना लेना है, उसके बाद ही फिनिशिंग में लाना है। अब हम बीच के हेयर्स को रिमूव करेंगे। यहाँ पे थोड़ा सा डायरेक्शन का ध्यान देना है, जिस डायरेक्शन में आपकी हेयर ग्रोथ गई होती है उसी डायरेक्शन में आपको धागे की जो कैंची है यानी कि धागे का मुंह है उसी डायरेक्शन में आपको चलाना है, तभी आपके हेयर जो है वो ईज़िली निकल जाएंगे। तो ये रहा हमारा फाइनल रिज़ल्ट। आप लोग को कैसा लगा, वीडियो समझ में आई कि नहीं आई, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपके साथ कौन सी प्रॉब्लम आती है थ्रेडिंग बनाने के टाइम पे कमेंट करिएगा, मैं उससे रिलेटेड नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस कर, करूँगी। तो चलिए मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।